जो इंसान जैसा होता है उसकी सोच वैसी ही होती है। सो अगर वो उससे ज़्यादा आगे नहीं सोच सकता है, जिसकी जितनी घटिया सोच होती है उससे ही गिरा हुआ उसका नज़रिया होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे लोग कभी भी आ, मतलब ना खुद आगे बढ़ना चाहते हैं ना दूसरे को आगे बढ़ना देना चाहते हैं। तो आज के इसी टॉपिक पे मैं वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी और मुझे आप लोगों से कुछ बोलना है वो भी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो इसी मोटिवेशनल थॉट के साथ में मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करती हूँ। सो फ्रेंड्स, welcome है आप लोगों का मेरे इस चैनल पे। आपका अपना यूट्यूब चैनल है फ्रेंड्स। तो पहले मैं आप लोगों का welcome कर दूँ और हो रहा है सुबह का टाइम और मैं सुबह का जो भी मेरे घर के काम होते हैं वो सारे मैं आ, कर रही हूँ और मॉर्निंग की स्टार्ट हो गई है काम। सुबह मेरा जो भी खाना वगैरह है सब मैंने बना लिया था। अब घर की ये जो डस्टिंग वगैरह साफ़ सफाई है वही सब कर रही हूँ। सो फ्रेंड्स, हमेशा कहना है कि बार बार मैसेज आ रहे हैं, बार बार यही कमेंट आ रहे हैं, क्या मैं अपनी jethani se jalti हूँ। पता है किसी किसी के ना कोई कोई बातों से हो जाता है। अगर मैं अपने घर में क्या कर रही हूँ क्या नहीं कर रही हूँ वो कुछ नहीं मतलब समझ में आता है सामने वाले को। वो इंसान बार बार अगर वही बात बोलो ना तो वो हो जाता है। एक कहावत है, मेरी मम्मी कहती है कि आ, मतलब तुम ना करोगे नहीं, लेकिन अगर चार जन ने तुम्हें कह दिया ना कि हाँ तुम ये कर रही हो तो वो हो जाएगा। वो काम तुमने नहीं किया है बट किसी का कहा हुआ काम तुम्हारे ऊपर लग जाएगा कि हाँ उसने ऐसा कहा था। तो वही बात हो गई है मेरा और मेरी jethani का क्या है क्या नहीं है। मैं आप लोगों को सब कुछ तो वीडियो में नहीं दिखा सकती हूँ ना। तो जो तो मुझे ऐसा लगता है कि हाँ मुझे आप लोग शेयर करना है, मैं वही आप लोगों से शेयर करती हूँ। बट ऐसे लोग जो हैं कि मतलब नहीं जहाँ आग लगने वाली हो वहाँ पे भी आग लगा देने वाले आजकल ऐसे बहुत जन हैं। तो मेरी jethani को मैं मैं बात कर रही हूँ कि मेरी jethani को ऐसे मैसेज आ रहे हैं कि मैं अपनी jethani को देख के jalti हूँ और मैं अपनी jethani को आगे बढ़ने नहीं देना चाहती हूँ। मैं खुद यूट्यूब पे आगे हूँ, मेरी jethani को मैं आगे बढ़ने नहीं देना चाहती हूँ। सो फ्रेंड्स, ऐसी ऐसी थॉट्स आप लोग लाते कहाँ से हो?
मुझे तो यही समझ में नहीं आता कि ऐसी थॉट्स आती कहाँ से हैं। मैं, मेरी जेठानी मुझे लगी बताने कि ऐसे ऐसे मुझे कमेंट आए थे उनकी लाइफ में जाके किसी ने ऐसे मैसेज किए, उनके वीडियोस में भी मैसेज आते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग ऐसे थॉट्स लाते कहाँ से हो? मैं सभी को नहीं कह रही हूँ, जो मैसेज किए थे मैं उन्हीं को बोल रही हूँ कि मेरा मेरी जेठानी का क्या बॉन्डिंग है, कैसा रिलेशन है, क्या मतलब हम लोगों का है, वो मैं और मेरी जेठानी जानते हैं और जो हम लोगों को समझते हैं वो भी जानते हैं। बट ऐसे कोई भी कुछ भी कमेंट करे तो ये पसंद नहीं है मुझे। और मैं बस एक ही बात बोलना चाहती हूँ कि मेरा मेरी जेठानी का जो रिलेशन है ना, वो मैं और मेरी जेठानी बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और करते भी हैं। पता है जो अच्छा चीज़ होता है ना, वो कोई किसी की तारीफ़ नहीं करता है। बट ज़रा सा भी कुछ हो गया ना, मौका मिल गया ना, तो एक दूसरे को बोलने के लिए सब खड़े ही रहेंगे। सो मैं ऐसी बातों को इग्नोर ही करती हूँ और मैं अपनी जेठानी से जलती हूँ कि नहीं जलती हूँ वो तो मेरी जेठानी भी जानती हैं और मैं भी जानती हूँ। और मैं हमेशा किसी के बारे में भी मतलब मैं ऐसा नहीं सोचती हूँ, जो जैसा सोचता है उसकी वैसी ही मतलब उसके आगे आता है, मैं इतना ही जानती हूँ। सो मैं ये सब बातों को इग्नोर करती हूँ और मैं अपने व्लॉग में ध्यान देती हूँ, मैं अपने घर के कामों में ध्यान देती हूँ। मुझे इतनी यहाँ वहाँ की करने की मेरे पास ना टाइम है और ना ही मुझे फ़ुर्सत है। तो मैंने ये वेकेशन में अपना कैरम निकाला था, बच्चों को खेलने के लिए मैंने ये कैरम बोर्ड निकाला था। बट मेरे बच्चे जो है ना, उन लोगों को ये गेम पसंद नहीं है। उन लोगों को जो चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है ना, अगर आप चाहें तो मेरे बच्चों से करवा मतलब करवाना हो तो बिल्कुल नहीं करेंगे। मेरे बच्चे जो हैं, मेरे बच्चे हैं अपने मन के मौजी हैं। तो मैंने इसे निकाला था, सोचा था कि यहीं रखूँगी बेड के पीछे, जब जिसे खेलना होगा वो आराम से खेल लेंगे। बट मेरे बच्चे इतने नालायक हैं कि उन लोगों को कैरम बिल्कुल ही नहीं पसंद है। तो मैंने आज फाइनली उठा के रख दिया, क्योंकि अब स्कूल भी ओपन होने वाले हैं, ये सब की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और ना इन लोग के पास टाइम होगा। तो वेकेशन था, मैंने सोचा कि निकाल लेती हूँ और उन लोग खेलेंगे भी। तो नहीं खेल रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैंने इसे पोंछ पाछ के रख दिया। और ये जो मेरा स्टोरेज ऊपर बना हुआ है ना, ये बहुत हेल्पफुल है। इसमें काफ़ी ज़्यादा सामान आ जाते हैं जो यहाँ वहाँ फेंके रहते हैं ना, काफ़ी सारे सामान इसमें आ जाते हैं ईज़िली। और उसके बाद मैं आज कितनी भी मतलब मुझे ये भी ऐसे भी सब बोलते हैं कि ये क्या आप दिन भर सफाई करते रहते हो घर के, तो मैं सच बताऊँ ना, घर में कितनी भी सफाई करो सब कम है। और डेली के डेली जो नॉर्मली खाना बनाओ, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े, यही काम नहीं होते हैं, घर में बहुत काम होते हैं अगर चाहे तो। और नॉर्मली सिर्फ अपना जान छुड़ाना है, सिर्फ काम करके ख़त्म करना है, तो वो तो ईज़िली हो सकता है बहुत ही आराम से। बट मैं अपने घर को अपने हिसाब से मैनेज करती हूँ और एक एक काम जो मुझे सामने दिखता है मैं वो कर लेती हूँ। तो अभी देखिए मैं पूरे घर में झाड़ू लगा रही थी, सोचा कि ऐसे ही आगे आगे से मैं झाड़ू लगा लूँगी, सारे काम मेरे फटाक से हो जाएंगे। बट मैंने थोड़े से झाले सोफ़े के पीछे देखे और मैं देखिए सब हटा हटा के सरका सरका के मैं सारा जो भी पोछा वगैरह होता है, झाड़ू होता है तो मैं सब करती हूँ। आज तो मेरा मोप भी मतलब ख़राब हो गया है, मुझे हाथ से ही पोछा लगाना पड़ेगा। मैं मोप मेरा पता नहीं क्यों इतने जल्दी एक साल में ही मुझे दो दो मोप ख़रीदने पड़ गए, मेरा दोनों ही टूट गया। तो मैं यहाँ जब झाड़ू लगा रही थी ना यहाँ पे इस इस साइड, तो मैंने यहाँ देखा कि सोफ़े के पीछे थोड़े झाले पड़े हुए थे। तो मैंने सोफ़े को आगे सरका के अच्छे से उसके पीछे मैंने सोफ़ा साफ़ किया। सोफ़ा साफ़ करने का और दूसरा कोई टेक्निक है तो प्लीज़ मुझे आप लोग कमेंट में बताइएगा फ्रेंड कि और अच्छे मतलब दूसरे तरीके से साफ़ कर सकते हैं क्या। मैं तो क्या की थी, आज मैंने सोफ़ा को आगे पहले घसकाया, उसके पीछे झाड़ू से जो भी डस्ट थे उसको मैंने निकाले और निकालने के बाद फिर गीले पोछे से मैंने सोफ़े के पीछे सब अच्छे से मैंने इसे सब पोंछ के साफ़ कर दिया। तो वो वाली क्लिप शायद मुझसे डिलीट हो गई, मैंने जो इसे गीले कपड़े से पोंछ के साफ़ कर रही थी। तो एक दिन मैं आपको प्रॉपर वीडियो बना के दिखाऊंगी कि सोफ़े की मैं सफाई कैसे करती हूँ और किस तरीके से मैंने अपना सोफ़ा देखिए मेंटेन रखा हुआ है। दो साल लगभग हो गए मेरे सोफ़े को, बट मेरा सोफ़ा एकदम देखिए एकदम साफ़ सुथरा और चमकदार ही है। तो मेरे सोफ़े में कोई भी मतलब ऐसी गंदगी आपको नहीं मिलेगी। और यहाँ पे आटा वगैरह जो भी खाली हो गया था ना, तो मैं पोछा के पहले ही ये सब डब्बे में फ़ील कर देती हूँ, नहीं तो फिर पता है ना पोछा वगैरह लगाऊंगी ना तो ये सब आटा सब डब्बे में फ़ील करूँ ना तो थोड़े बहुत डस्ट गिर ही जाते हैं नीचे, आटा का कचरा। मेरे मुझे ऐसा फ़ील होता है। मतलब मैं सारा काम जो भी ऊपर का जो होता है ना, डस्टिंग वगैरह सब कुछ करने के बाद लास्ट में ही मैं पोछा लगाती हूँ। और मुझे पोछा लगाते समय एकदम घर अपना साफ़ सुथरा मतलब खाली और झाड़ू लगा के एकदम साफ़ रहना चाहिए, सिर्फ पोछा लगाना ही चाहिए। तो यहाँ पे आज मैं पोछा लगाऊंगी। देखिए ये मेरी तौली एक पुरानी थी, इसी को मैंने आज पोछा बना दिया, क्योंकि मुझे पोछा ऐसे यूज़ तो होता नहीं था क्योंकि मैं मोप से ही अच्छे से लगा लेती थी। और ये जो तौली का कपड़ा है ना, ये बहुत ही अच्छा कपड़ा है मतलब इससे ना बहुत अच्छे से पोछा लगता है। तो मैं पहले एक बकेट पानी लेके जा रही हूँ, जो एसी का जो बाहर वाला पोर्शन होता है ना मैंने कल ही एक वीडियो में देखा था मतलब ऐसे ही मैं वीडियो चला रही थी और मैंने एक वीडियो सडनली मेरे सामने आ गया कि उस वीडियो में ऐसा था कि अगर आप कंटिन्यू एसी ऑन करके रखते हैं तो दोपहर को आपका बाहर का जो मशीन होता है ना वो गर्म हो जाता है तो आप उसे पानी डाल के ठंडा से मतलब ठंडा पानी डाल के धो दीजिए। उसका टेम्परेचर मतलब मेंटेन रहेगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए खिड़की की पट्टी वगैरह भी धो दी और मैंने थोड़ा सा पानी डाल के खिड़की भी धो दिया और जो बाहर जो एसी का जो मशीन है ना, उसे भी धो दिया। और यहाँ पे फिर मैं पूरे घर में लगा दूँगी पोछा, क्योंकि यहाँ पे मैं सब कर पानी गिर गया था तो पूरा पानी पानी हो गया था तो मैं इसे पोंछ दूँगी और पूरे घर में लगा दूँगी पोछा। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, एक लाइक ज़रूर दे के जाइएगा। और जो भी इन चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं आज अपना बहुत दिन के बाद मैं ये पोछा लगा रही हूँ और ये वाला पोछा ना एक्चुअली सही बताओ तो ऐसी तरीके से पोछा लगाया भी जाता है और अपने आप को मेंटेन भी रखा जाता है। इससे दो बेनिफिट होगी। एक बेनिफिट तो ये होगी आपका घर साफ़ सुथरा हो जाएगा, एकदम कोने कोने से सारे कचड़े इससे निकल जाते हैं। और हम लोग जब मोप से लगाते हैं ना खड़े खड़े तो आगे आगे ही सिर्फ पोछा लगता है, एकदम कोने कोने जो किनारा किनारा होता है ना वो अच्छे से नहीं लगता है मेरे हिसाब से। और इस तरीके से इस पोजीशन पे बैठ के पोछा लगाने का दूसरा बेनिफिट ये है कि आपकी बॉडी बहुत मेंटेन रहेगी। पहले के ज़माने में देखिए कि जब कोई भी अपने घर में काम करता था या खेतों में काम करते थे, पहले ज़माने में अपने दादी दादा की मतलब टाइम पे मैं बात कर रही हूँ, तब उतने सब मोटे नहीं होते थे, पतले ही होते थे। तो उन लोग क्या करते थे, ऐसे ज़मीन पे बैठ के, खेतों में बैठ के इसी तरीके से काम करते थे कंटिन्यू, तो उन लोग इतने मोटे नहीं होते थे। तो मैं यही वाला टेक्निक यूज़ करती हूँ जिससे कि बॉडी एकदम फिट रहे। और इस तरीके से कंटिन्यू पोजीशन में बैठ के काम देखिए किसी से भी नहीं होगा आज के डेट में। मैं गारंटी लेती हूँ, सच बता रही हूँ कि इस तरीके से कोई मतलब इस पोजीशन पे बैठ के कंटिन्यू कोई काम करके दिखाए नहीं होगा। आजकल तो गाँव में भी देखिए सब खड़े होके प्लेटफॉर्म पे खाना बनाते हैं, मतलब किचन स्लैब सभी के यहाँ हो गया है।
नहीं तो पहले अभी मतलब कुछ टाइम पहले तक तो तब सब चूल्हे पे जब बैठ के आराम से खाना बनाते थे तो इसी पोजीशन पे। तो ये पोजीशन ना अच्छा होता है बॉडी के लिए, सेहत के लिए। देखिए एक्सरसाइज करते समय भी देखिए कितने मतलब ट्रेनर भी यही बताते हैं कि यही वाला पोजीशन करके ही कहा मतलब योगा, एक्सरसाइज सब यही बताते हैं। और मैं पोछा लगाती हूँ ना तो मुझे पोछा लगाते समय अपने हाथों में इतने बाल मिलते हैं ना कि मुझे बहुत ही मतलब बेकार लगता है, लेकिन क्या करूँ, पोछा लगाते समय मुझे बाल मिल ही जाते हैं। तो मैंने पूरे घर में लगा दिए पोछा और आज का ब्लॉग यहीं पे एंड होगा, मतलब पोछा वोछा लगाने के बाद। और बाथरूम एकदम धोऊंगी। जो सो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा वीडियो ज़रा से पसंद आया हो तो प्लीज़ फटाफट लाइक कर दीजिए। और मेरे काम भी इसी के साथ में ख़त्म हो गए थे। और देखिए फ़र्श भी एकदम चमक गया मेरा।